हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 2 जून 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि ट्वेल्थ के जो एग्जामिनेशन होने वाले थे उनको स्क्रैप कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया। सीबीएसई और सीआईएसई दोनों ने अपने एग्जामिनेशन जो है कैंसिल कर दिए हैं और ये डिसीजन लिया गया प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक रिव्यू मीटिंग ली, उसके बाद सेंट्रल बोर्ड जो है वो रिजल्ट के लिए क्राइटेरिया डिसाइड करेगा, इस तरह की स्टेटमेंट दी गई है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के द्वारा। यहाँ पर बात करेंगे कि असेसमेंट जो है वो वेल डिफाइंड ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया के बेसिस पर डिसाइड किया जाएगा, यानी इसके लिए एक पर्टिकुलर क्या क्राइटेरिया होगा कि जो ट्वेल्थ के मार्क्स होंगे वो दिए जाएंगे। इनके अलावा अगर कोई बच्चा ये समझता है कि उनको जो असेसमेंट फार्मूला उससे वो एग्री नहीं करता, तो वो एग्जामिनेशन जब सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी तो एग्जामिनेशन भी दे सकता है। हालांकि इसके अंदर जेई और नीट के एग्जामिनेशन को लेकर कोई डिस्कशन जो है वो नहीं हुआ है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे कि कोविड नाइन्टीन से जो अनसर्टेनिटी थी, अगर कई देश में कई जगह पर केसेस डेफिनेटली कम हुए, लेकिन कई अभी भी ऐसी जगह खासकर साउथ इंडिया के अंदर केसेस इंक्रीज हुए हैं या उनमें नंबर में अभी भी ज़्यादा नंबर आपको देखने को मिलेगा। तो एक होलिस्टिक डिसीजन लिया गया पूरे इंडिया की सिचुएशन को असेस करने के बाद कि ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन जो है वो कैंसिल किए जाए, स्क्रैप किए जाए, और अब जो असेसमेंट फार्मूला या जो भी एक ऑब्जेक्टिव फार्मूला अपनाया जाएगा इसमें स्कोरिंग को लेकर, मार्किंग को लेकर, और उसकी बेसिस पर ये जो है उस इसमें स्कोर जो है वो दिया जाएगा। दो फार्मूला पर डिस्कशन किया जा रहा है। फॉर एग्जांपल पहला कि ट्वेल्थ में जो इंटरनल असेसमेंट और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होते हैं उनके बेसिस पर स्कोर किया जाए। दूसरा फार्मूला ये हो सकता है कि नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ के के अंदर जो बच्चे का स्कोर था उनके बेसिस पर, यानी उनको उस सिचुएशन को या स्कोर का एनालिसिस करने के बाद इसमें डिसीजन लिया जा सकता है। हालांकि कई सारे स्टेट का ये ओपिनियन था कि एग्जामिनेशन जो है कुछ प्रोपोर्शनल लेवल पर या ऑब्जेक्टिव टाइप में कंडक्ट करवाए जाने चाहिए, ताकि एक तरीके से बच्चे, क्योंकि ट्वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट होती है और उसके बाद कॉलेज का एक प्रोसेस भी शुरू होने वाला है। अभी भी बच्चों के मन में थोड़ा कन्फ्यूजन होगा कि एग्जैक्ट फार्मूला क्या होने वाला है इसको एनालिसिस करने को लेकर या असेसमेंट को लेकर या स्कोरिंग को लेकर, वो भी उम्मीद करेंगे जल्द क्लियर हो जाएगा, ताकि बच्चों के अंदर कोई स्ट्रेस ना हो एग्जामिनेशन को लेकर या मार्किंग को लेकर, कोई फॉर्मूले को लेकर। इसके बाद सेकंड इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देखेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट से ये पूछा है कि आप ऑर्फन चिल्ड्रन के बारे में डिटेल बताइए, उस स्कीम के बारे में डिटेल से बताइए। और अभी जो अनाउंस किया गया था कि ऐसे बच्चे जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से जिनके पेरेंट्स एक्सपायर हो गए हैं उनको लेकर एक स्कीम अनाउंस की गई थी, और इस स्कीम में प्राइम मिनिस्टर केयर फंड के थ्रू या पीएम केयर स्कीम को क्या नाम दिया जाता है, और उन बच्चों को एजुकेशन और वेलफेयर को लेकर जो है खर्च किया जाएगा। तो इसके बारे में बताया गया कि ये जो स्कीम है ये केवल अभी एक तरीके से डॉक्यूमेंटल नहीं हुई है या इसमें केवल ये पब्लिक डोमेन में नहीं आई है, तो स्कीम की इन्फॉर्मेशन क्या है, इस स्कीम के बारे में डिटेल से बताया जाए। इसके अंदर अनाउंस किया गया था कि टेन लाख करोड़ का एक जो है कॉर्पस फंड बनाया जाएगा हर बच्चे के लिए, उनके हायर एजुकेशन और को फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाएगा। इनके अलावा हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जाए। कई सारी चीज़ें इसके अंदर अनाउंस की गई थी इन बच्चों को सपोर्ट करने को लेकर, तो उसके बारे में डिटेल से पूछा है। एक पिटिशन या आप कह सकते हैं कि एक रिक्वेस्ट जो हाई कोर्ट के अंदर अपील की गई थी, सॉरी सुप्रीम कोर्ट में अपील की गई थी, और सुप्रीम कोर्ट ने ये डिटेल मांगी है सेंट्रल गवर्नमेंट से कि आप बताइए कि इसकी एग्जैक्ट डिटेल्स क्या है, वो हमें प्रोवाइड करिए या पब्लिक डोमेन के अंदर रखिए। इसके बाद थर्ड इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देखेंगे, आईएमडी ने रिसेंटली अनाउंस किया कि भारत में जो मानसून है वो 101% के आसपास रह सकता है और इसमें दो तीन इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। पहला, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है ये एक्सपेक्टेशन करता है कि जून से सितंबर का जो मानसून पीरियड माना जाता है इंडिया के अंदर, या मानसून मंथ्स के रूप में इनको काउंट करते हैं। इसमें बताया गया कि जो पहले एस्टिमेशन किया गया था उसके कंपेयर में 98% के आसपास एल पी, एल पी मतलब होता है लॉन्ग पीरियड एवरेज, यानी एक लंबे टाइम तक का एवरेज जो भारत में मानसून होती है उसके अकॉर्डिंग माना गया था कि भारत के अंदर 98% रेनफॉल हो सकती है, लेकिन अब इसको एक्सटेंड करके 101% यानी 101% बोला गया। हालांकि इसको भी नॉर्मल रेनफॉल ही माना जाएगा क्योंकि 96 से लेकर 104% तक की जो रेनफॉल है वो आती है एलपीए के अंदर, लॉन्ग पीरियड एवरेज के अंदर या नॉर्मल के कैटेगरी के अंदर ही काउंट की जाती है। दो इन्फॉर्मेशन इन्होंने दी। पहला कि जो नॉर्थ ईस्ट के रीजन है वहाँ पर 5% शॉर्टफॉल या कमी देखने को मिल सकती है, और जो सेंट्रल एरिया है, सेंट्रल रीजन है, जो कि माना जाता है कोर रेनिफाइड एग्रीकल्चर रीजन है, यानी जहाँ पर एग्रीकल्चर प्योरली रेन पर डिपेंडेबल करती है, डिपेंड, डिपेंड करती है, वहाँ पर 6% की इंक्रीज देखने को मिल सकती है। तो ये दो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा एक सिंपल सा क्वेश्चन आप लोगों को इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में बताना है कि जो मानसून एक वर्ड यूज़ किया गया है, ये किस लैंग्वेज में ये वर्ड यूज़ किया गया है, ये इस वर्ड का जो ओरिजिन है वो कहाँ से हुआ है, वो आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड एक और न्यूज़ आती है। दिल्ली हाई कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछा है कि आप प्रायोरिटी यूथ को क्यों नहीं दी, आपने यूथ को प्रायोरिटी क्यों नहीं दी, इसके बारे में आप बताइए। इनके अलावा आपने प्रायोरिटाइजेशन का जो फॉर्मूला फॉलो किया ये किस बेसिस पर किया, इसके बारे में एक तरीके से क्वेश्चन किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट से। और इसमें कई सारे टफ क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे कि आप अनाउंस करते हैं कि 18 से 44 एज ग्रुप में आप वैक्सीनेशन शुरू करेंगे, लेकिन आपने वैक्सीनेशन, आपके पास वैक्सीन ही नहीं है, डिक्लेरेशन करना क्या अनफ है। दूसरा, आपने किस बेसिस पर ये अनाउंस किया कि सीनियर सिटीजन को पहले प्रायोरिटी देंगे। यहाँ पर इन्होंने एक वर्ड यूज़ किया है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट भी है, सेंसिटिव भी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बात की गई है कि 18 प्लस के लोगों को आपने प्रायोरिटी दी, वो लोग अपनी लाइफ का बहुत सारा टाइम जो है जी चुके हैं। हालांकि उन्होंने ये भी हाई कोर्ट ने क्लियरली कहा कि हम ये नहीं कह रहे कि उनको वैक्सीनेशन मत लगाइए, हम ये बोल रहे हैं कि हमें सबसे पहले अगर दो ऑप्शन होते कि एक यूथ को बचाएंगे या एक सीनियर सिटीजन्स को जो है 18 प्लस वाले, अ, जो सीनियर सिटीजन उनको बचाएंगे, तो उस कॉन्टेक्स्ट में हमारे यूथ को प्रायोरिटी दी जानी चाहिए थी। तो इसमें कई सारे एक एथिकली बहुत सारे एक क्वेश्चन हो सकते हैं कि क्या अगर आपके पास सीनियर सिटीजन और यूथ के मामले में दो ऑप्शन हो तो उस कॉन्टेक्स्ट में आप किसको सेव करना चाहेंगे। तो ये, ये टफ क्वेश्चन होते हैं, इतना आसान नहीं होता है। अगर प्रैक्टिकल बात करें तो, अ, यहाँ पर हाई कोर्ट का ये कहना कि क्योंकि यंग पर्सन जो है उस पर बहुत सारी कंट्री का फ्यूचर डिपेंड करता है और इस ये इम्पोर्टेंट पिलर की तरह माना जाता है, उस कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी ये है कि आप सबसे पहले प्रायोरिटी जो है वो यूथ को दें। अगर आप प्रायोरिटी नहीं दे सकते तो सबको वैक्सीनेशन, चाहे इसमें इक्विवेलेंसी होनी चाहिए, अगर आप मेडिकल स्टाफ को छोड़ दें बाकी सभी पॉपुलेशन को इक्विवेलेंट वे पे वैक्सीनेशन का प्रोसेस जो कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद इसी पेज पे एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। ओडिशा और झारखंड ये चाहते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट करे दुनिया भर से जो वैक्सीनेशन को, को लेकर प्रोक्योरमेंट होनी है। और क्योंकि दो चीज़ें होती हैं, जब सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट करती है या सेंट्रल गवर्नमेंट खरीद करती है स्टेट गवर्नमेंट के मुकाबले में, उनसे एक, एक तरीके से दो जो फॉरेन कंपनीज है वो ज़्यादा अच्छे से कंसल्टेशन कर सकती है और डायरेक्टली कोई भी कंपनी जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को, अ, इतना एक as compare to central government वो इतना इंटरेस्टेड नहीं होती कि वो डायरेक्टली कोई एग्रीमेंट करे, क्योंकि, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है और क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की रिच भी ज़्यादा है। इनके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है कि सभी को फ्री वैक्सीनेशन के बारे में बात की जाए, सभी को फ्री वैक्सीनेशन प्रो-, प्रोवाइड किया जाए। इनके अलावा, अ, freedom to define priorities for vaccine coverage, यानी स्टेट गवर्नमेंट को ये एक तरीके से प्रायोरिटी सेट करने को लेकर एक फ्रीडम होनी चाहिए या उनको रिलैक्सेशन दिया जाए, इसके बारे में भी यहाँ पर बात की गई है। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पर कई सारे एडिटोरियल, लेकिन हम तीन ऐसे एडिटोरियल को जो कि न्यू है और सबसे इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर पहले बात की गई है टेन्योस रिवाइवल करके एक आर्टिकल है। टेन्योस का मतलब होता है निश्चित, यानी सर्टेनिटी नहीं होती, और ये जो वर्ड यूज़ करते हैं the Hindu में, ये थोड़ा डिफिकल्ट वर्ड यूज़ करते हैं। टेन्योस रिवाइवल का मतलब है अनिश्चित रिवाइवल हो रहा है इंडियन इकोनॉमी का, कैसे इम्पैक्ट पड़ेगा पूरे देश के अंदर जॉब्स पर, इनकम पर, कंट्री के वैक्सीनेशन प्रोसीजर पर और हमारी इकोनॉमी पर, उन चीज़ों को लेकर एनालिसिस किया गया कि टेन्योस रिवाइवल है। इनके अलावा creating jobs and boosting income along with vaccination can sustain the economy. हमें जॉब्स को क्रिएट करना है, इनकम को बूस्ट करना है और वैक्सीनेशन को बढ़ाना है ताकि हम अपनी इकोनॉमी को सस्टेन कर पाएँ।
रिसेंटली नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया गया, एक डेटा रिलीज़ किया गया एनएसओ के द्वारा कि इंडिया की जीडीपी जो है 2020-21 में किस तरीके से रिएक्ट करी है, किस तरीके से हमारी ग्रोथ रेट रही। तो अगर आप एनालिसिस करेंगे प्रॉपर, देखिए जीडीपी को चार क्वार्टर्स के अंदर डिवाइड किया जाता है और फाइनेंशियल ईयर जो है एक अप्रैल से तीस मार्च नेक्स्ट ईयर तक काउंट किया जाता है। उसके बेसिस पर जो लास्ट पीरियड था यानी क्वार्टर फोर था इंडिया का जनवरी मार्च तक, इसमें 1.6% की ग्रोथ रेट देखने को मिली। इसके कंपेयर में पिछले क्वार्टर में यानी थर्ड क्वार्टर में जो कि अक्टूबर नवंबर दिसंबर यानी लास्ट के थ्री मंथ है फुल ईयर के, और आप देखेंगे फाइनेंशियल ईयर की बात करेंगे तो थर्ड क्वार्टर आएगा, और अगर आप नॉर्मल बात करेंगे तो ये लास्ट के थ्री मंथ होते हैं। इनमें 0.5% की ग्रोथ रेट देखने को मिली। अगर आप 0.5 से 1.6 की बात करेंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा कि भारत के अंदर जो है लास्ट के दो क्वार्टर में ग्रोथ रेट देखने को मिली पॉजिटिव वे में। क्यों? क्योंकि इससे पहले अगर आप देखेंगे जब कोविड नाइन्टीन शुरू हुआ तो 2020 के पहले दो क्वार्टर में एक में लगभग ट्वेंटी फोर परसेंट और सेकंड में लगभग जो है वो सेवन पॉइंट कुछ परसेंट जो है उसमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला। ओवरऑल कमी की बात करें अगर फाइनेंशियल ईयर 2020-21 की बात करें तो 7.3% का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला। इनके अलावा अलग-अलग सेक्टर्स की बात करें या ग्रोस वैल्यू एडेड, एडेड की बात करें या अलग-अलग सेक्टर्स को एनालिसिस करने की बात करें तो इसमें कई सारे सेक्टर्स हैं। जैसे माइनिंग एंड क्वेरिंग सेक्टर जो है ये वर्स्ट हिट एक तरीके से कॉन्टैक्ट इंटेंसिव सेक्टर्स में से एक है। इनके अलावा trade, hotel, hotel, transport, communication, broadcasting, इनमें भी कॉन्ट्रैक्शन हुआ, कमी देखने को मिली 5.7 से 2.3% रिस्पेक्टिवली। इनके अलावा अगर आप इस पूरे पीरियड के पीरियड को एनालिसिस करेंगे तो इसमें agriculture, forestry, fishing and utility services, ये वो सेक्टर है जहां पर पॉजिटिव ग्रोथ रेट देखने को मिली। इन सबको एनालिसिस किया गया। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट में कहीं ना कहीं जंप हुआ 11%, लेकिन इसमें कैपिटल, इसके अलावा जो कैपिटल स्पेंडिंग है यानी सरकार द्वारा जो खर्चा किया जाना उसके अंदर भी कई सारे इंक्रीमेंट हुए। इसी के बेसिस पर ये इन्वेस्टमेंट आपको बढ़ता हुआ नज़र यहाँ पर पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में आएगा, राइट। इनके अलावा आईएचएस की जो मार्केट मैन्युफैक्चरिंग है, पीएमआई यानी परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स सर्वे, उन्होंने बोला कि भारत के अंदर जो इकोनॉमी है या जो सेक्टर है परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स, इस मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ये कहीं ना कहीं स्टैग्नेशन फेस करा। स्टैग्नेशन का मतलब है कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा, कोई एक तरीके से विकास की गति नहीं है। स्टैग्नेशन का मतलब आप सिंपली बोल सकते हैं कि डिमांड जब बहुत ज़्यादा बूस्टअप नहीं कर रही है, स्टेबल है एक तरीके से। और इनके अलावा जो की सेक्टर है वो फेसिस एक तरीके से इसमें कमी फेस कर रहे हैं। डेवलप एक तरीके से डेवलपिंग जो प्रोसेस एक आइडिया होना चाहिए, विकास जो होना चाहिए, विकास की जो गति होनी चाहिए, स्पीड होनी चाहिए, वो नज़र नहीं आती। यानी अभी भी इकोनॉमी को बूस्टअप किया जाना या इकोनॉमी को और ज़्यादा पेश करना, ये उसमें रिक्वायरमेंट होगा। इनके अलावा जॉब्स पर डेफिनेटली असर पड़ा है और ये सर्वे भी बताता है कि भारत के अंदर लगभग 11.9% की अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखने को मिली सी एम आई ई के डेटा के अकॉर्डिंग। तो भारत को nation wide vaccine roll out को और ज़्यादा मजबूत करना पड़ेगा, डायरेक्ट जॉब को सपोर्ट करना पड़ेगा, इनकम बूस्टिंग मेजर्स को अपनाना पड़ेगा ताकि भारत की इकोनॉमी को इस तरह के बैक स्लाइडिंग से बचाया जा सके और इंडियन इकोनॉमी को और तेज़ी से आगे बढ़ाया जा सके। इसको लेकर कुछ स्टेप्स बताए गए, कुछ प्रॉब्लम्स बताई गई और उसके बाद क्या स्टेप उठाए जा सकते हैं ये बताया गया। तो बहुत ही अच्छा एडिटोरियल है, इसको भी आप एक बार पढ़ना खुद भी। इसके बाद सेकेंड एडिटोरियल है, ये एडिटोरियल बेसिकली चाइना ने रिसेंटली एक पॉलिसी चेंज करी है जिसमें टू चाइल्ड पॉलिसी तो अब उसको बना दिया गया थर्ड थ्री चाइल्ड पॉलिसी या परमिशन दे दी गई है कि तीन बच्चे जो है वो वहाँ पर हो सकते हैं। ये बेसिकली इशू क्या है, चाइना की जो demographic intervention, China demographic intervention क्यों करना चाहता है, क्योंकि सोशल इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज के बेसिस पर ही एनालिसिस कर रहे हैं। 1979 में चाइना ने लॉन्च करी थी वन चाइल्ड पॉलिसी। ये लॉन्च इसलिए करी थी क्योंकि पॉपुलेशन को एक लिमिट से ज़्यादा बढ़ने से रोका जा सके और गवर्नमेंट पर जो प्रेशर क्रिएट होता है उसको भी कहीं ना कहीं रोका जा सके। अब इसमें चेंज क्यों कर रहे हैं, रिसेंटली इन्होंने अपना सेंसस यानी डिकेड सेंसस जो होता है दस साल में एक बार जो रिलीज़ करते हैं जैसे भारत के अंदर होते हैं, वो अभी रिलीज़ किया था। उसमें बताया गया था गया था कि 2020 में 12 मिलियन बर्थ्स हुए। ये 1969 61 के बाद सबसे कम देखने को मिला। और इसके अलावा दो इंडिकेटर इन्होंने बताया कि 264 मिलियन जो है पॉपुलेशन 60 प्लस है, यानी डिपेंडेबल पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, सरकार पर निर्भर बहुत ज़्यादा होगी। अगर सरकार पर निर्भर अगर कोई पॉपुलेशन होती है तो डेफिनेटली सरकार का खर्चा जो और ज़्यादा इंक्रीज करती है और जो वर्किंग पॉपुलेशन है वो कम हुई है as compare to previous year, previous decade या प्रीवियस सेंसस, राइट। तो इसमें इसी चीज़ को एनालिसिस किया गया कि इसमें एक तो एजिंग पॉपुलेशन बढ़ी है और यूथ पॉपुलेशन जो वो घटी है, इसीलिए चाइना ने ये अनाउंस किया कि भाई हम लोग अपनी पॉलिसी में रिवाइज करेंगे, चेंज करेंगे। हालांकि इससे पहले भी इन्होंने 2015-16 के आसपास टू चाइल्ड पॉलिसी अपनाई, अब थर्ड चाइल्ड पॉलिसी जो है अपनाई जा रही है और इसके पीछे डेफिनेटली सोशल, इकोनॉमिक और एक तरीके से कॉन्सिक्वेंसेज को एनालिसिस करने के बाद ही चाइना अपनी इस चाइल्ड पॉलिसी के अंदर एक तरीके से इंटरवेंशन कर रहा है। हालांकि ये जो चीज़ें हैं कि कोई भी कंट्री, एक आप देखेंगे इस पर्टिकुलर चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना में कई सारे रीजन्स है। पहला तो एजिंग पॉपुलेशन, दूसरा जेंडर इम्बैलेंस हो रहा है, ये कहीं ना कहीं कंसर्न है। और इनके अलावा क्या केवल पॉलिसी में चेंज कर देना, उससे एक तरीके से, अ, चाइल्ड जो है वो चाइल्ड बर्थ रेट वो इंक्रीज होगा, इसको लेकर भी डाउट है, क्योंकि चिल्ड्रंस के बर्थ को लेकर या कितने बच्चे हों इसको लेकर पेरेंट्स जो डिसाइड करते हैं उसमें मेजर एक सेक्टर रहता है, मेजर एक सो, अ, जो रीजन रहता है वो फाइनेंशियल, कितना वो अपने आप को स्ट्रेंथ फील करते हैं, फाइनेंशियली कितना वो स्ट्रॉन्ग है, उसी के बेसिस पर ये डिसीजन लिया जाता है। तो फाइनेंशियली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसलिए यहाँ पर बोलेंगे, बताया जा रहा है कि एजुकेशन पर कितना खर्च किया जाता है, फैमिली प्लानिंग जो है उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, एजुकेशन हो गया या जो उस पर्टिकुलर स्कीम जो होती है वो कितनी अवेलेबल है, इस तरह की चीज़ों के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा डिपेंडेबल है। यानी फैमिली का खर्चा कितना होगा एजुकेशन पर, हेल्थ पर, दूसरे सेक्टर्स के अंदर, उन सब बेसिस पर भी ये कहीं ना कहीं डिस्कशन किया जा रहा है। इनके अलावा चाइना में फैमिली प्लानिंग को लेकर एक एनफोर्समेंट के थ्रू भी, यानी फोर्स्ड अबॉर्शन हो, स्टेरिलाइजेशन हो, अब्यूज हो, और ख़ासकर मुस्लिम मेजोरिटी जिनजियांग रीजन के अंदर ये देखने को मिला। और जिनजियांग रीजन वही है जहाँ पर मुस्लिम उइगर कम्युनिटी को लेकर चाइना पूरी दुनिया से कहीं ना कहीं क्रिटिसिज्म फेस कर रहा है कि आप फोर्सफुली अबॉर्शन, स्टेरिलाइजेशन इस तरह की एक्टिविटीज़ में लगातार इन्वॉल्व हो और फोर्स लेबर जैसी चीज़ें भी वहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो चाइना का सोशल और इकोनॉमिक अनइंटेंडेड जो इंटरवेंशन ये करने जा रहे हैं डेमोग्राफिक इंटरवेंशन के थ्रू, ये कहीं ना कहीं सोशल और इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज का ही एक रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद थर्ड एडिटोरियल जो है breaking the cycle of child labour is in India's hands, यानी हम लोग जो है वो, अ, बाल श्रम को लेकर जो इस साइकिल को तोड़ने का एक तरीका है उस वो केवल भारत के हाथ में है, भारत के कॉन्टेक्स्ट में ही बात की जा रही है। और इसमें कई सारे डेटा और ऑथेंटिक डेटा की जब हम बात करता हूँ तो ऑथेंटिक डेटा के साथ यूज़ किया गया ये आर्टिकल है। This is the most important editorial. Question पूछे जा सकते हैं और क्वेश्चन इसमें से भी कुछ हुए हैं, मैं आपको बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन प्री में पूछे गए हैं। यहाँ पर बात की जा रही है कि पेंडेमिक ने चाइल्ड लेबर को डेफिनेटली एक एम्पलीफाई किया, इंक्रीज़ किया है और इसमें एक मेजर रोल प्ले किया है। इसके अलावा कंट्रीब्यू-, जो कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर जो हैं इसमें और ज़्यादा इंक्रीज़ हुए। हमें रिक्वायरमेंट है इस तरह की पॉलिसी की, प्रोग्राम की जो इंटरवेंशन कर सके और बच्चों को जो वो बचा सके। तो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने चाइल्ड लेबर के जो एक तरीके से और ज़्यादा इंटेंस किया है और इसमें जो एक तरीके पहले से चाइल्ड लेबर की चीज़ें देखने को या चाइल्ड लेबर देखने को मिलता था नंबर उसमें और ज़्यादा इंक्रीज अभी हुआ है। तो पेंडेमिक का इम्पैक्ट क्या हुआ है उसको एनालिसिस करना अभी बाकी है, लेकिन डेफिनेटली पेंडेमिक ने और ज़्यादा इसमें नेगेटिवली रोल प्ले ही किया है। इसके अलावा डेटा शो करता है कि third decade of twenty first century one fifty two million children जो है वो आ, दुनिया भर के वो एज ए चाइल्ड लेबर काम कर रहे हैं और उसमें से 73 मिलियन जो है वो हेजेडियस वर्क यानी ख़तरनाक कामों के अंदर अपने आप को शामिल करते हैं, या चाहे ज़बरदस्ती मान लीजिए, मजबूरी मान लीजिए, जो भी मान लीजिए, उसकी वजह से। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का सर्वे बोलता है, ये सर्वे एनएसएस रिपोर्ट है नंबर 585 2017-18 का। इसके अंदर बात की जा रही है कि 95% बच्चे जो हैं ये अ, सिक्स, अ, सिक्स से तेरह साल में ये अटेंड कर रहे हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को। लेकिन यही डेटा बोलता है कि 14 से 17 के एज ग्रुप में 79.6% बच्चे ही स्कूल में जाते हैं। ये नंबर आप देखेंगे 95 से 79.6% घटता है, यानी लगभग इसमें 15.4% के आसपास कमी देखने को मिलती है। तो ये बच्चे जो है ये चाइल्ड लेबर के अंदर, अ, शामिल होते हैं, यानी भारत की अभी भी बहुत सारे बच्चे वल्नरेबल हैं, फिजिकल और साइकोलॉजिकल रिस्क पर है, और एक हेल्थी डेवलपमेंट के लिए कहीं ना कहीं जो होना चाहिए उस पर एक क्वेश्चन मार्क भी उठाते हैं कि हमारी एक्सेस नहीं है। दूसरा, 2011 की इंडिया की सेंसस रिपोर्ट ये बताती है कि भारत के अंदर 10.1 मिलियन वर्किंग चिल्ड्रन हैं, यानी लगभग 1 करोड़ से ज़्यादा बच्चे वर्किंग चिल्ड्रन के रूप में काम करते हैं एज ग्रुप ऑफ 5 टू 14। इनमें ज़्यादातर बच्चे जो काम करते हैं कल्टीवेटर के रूप में, एग्रीकल्चर लेबरर्स के रूप में, यानी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में ज़्यादातर इन्वॉल्व होते हैं, खासकर रूरल एरिया के अंदर। इनके अलावा मल्टीपल डेटा इश्यू करते हैं, जैसे यूनेस्को ने एस्टिमेशन किया कि 2011 के अंदर जो 13.1 मिलियन बच्चे हैं, बच्चे हैं वो आउट ऑफ स्कूल, यानी उन्होंने या तो स्कूल ज्वाइन नहीं किया, स्कूल को उन्होंने छोड़ दिया, और इसी को बोलते हैं ड्रॉप आउट रेट भी बोलते हैं, राइट। इनका क्या इम्पैक्ट होगा उसको आप डेफिनेटली एनालिसिस कर सकते हैं, और उनकी, अ, एजुकेशन पर, स्किल एक्विजिशन पर या फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ को लेकर कैसे क्या इम्पैक्ट होगा। और डेफिनेटली ये जो पावर्टी सर्कल है, ए, क्योंकि इनकम्प्लीट एजुकेशन है, पुअर क्वालिटी उनको जॉब्स ऑफर की जाएगी, उस उनमें एक तरीके से एक्सप्लोरेशन करने या एक्सप्लेनेशन होने जैसी चीज़ें और ज़्यादा देखने को मिलेगी। इनके अलावा कई सारे सर्वे हुए, जैसे एक रैपिड सर्वे हुआ, अ, ऑन चिल्ड्रन, जिसमें जॉइंटली ये ministry of women and child development UNICEF ने पाया कि age group of 10 to 14 year में एक तरीके से बहुत सारे बच्चे, यानी half of the children in this age group, उन्होंने अपनी प्राइमरी एजुकेशन को भी कंप्लीट नहीं किया। इन सारे चैलेंजेस को ओवरकम करना है। अब बात करते हैं इंडिया में एक अच्छी चीज़ ये कि डिक्रीज हुआ है किसका, चाइल्ड लेबर के मामले में। 2001 से 2011 का जो ईयर था वहाँ पर कहीं ना कहीं एक, अ, चाइल्ड लेबर के अंदर कमी हुई है। इसको लेकर कई सारी चीज़ें बताई गई, जैसे मनरेगा की वजह से रूरल इकोनॉमी पर पॉजिटिव असर पड़ा है, राइट टू एजुकेशन एक्ट है, मिड डे मील एक स्कीम है, इनके अलावा गारंटीड वेज एम्प्लॉयमेंट स्कीम है, और recently national child labour project है। भारत के द्वारा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के जो, अ, इन, अ, कन्वेंशन है नंबर 138 और 182, उनको कहीं ना कहीं एक्सेप्ट किया गया। ये जो मैं ब्लू हाईलाइट आपको नज़र आएगा, UPSC प्री में एग्जैक्टली पूछा गया था कि ये 138 और 182 ये बेसिकली है क्या, तो ये आई, अ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के कन्वेंशन है जिसको इंडिया ने रेटिफाई किया था, ये पूछा गया था एग्जैक्टली। इनके अलावा चाइल्ड लेबर को एलिमिनेशन करना या ऐसे बच्चे जो हेजिडियस ऑक्यूपेशन के अंदर या ख़तरनाक कामों के अंदर कार्य कर रहे हैं उनको कैसे सेव करना है। Ministry of labour and employment operated online portal जो है पेंसिल, उसके through official law enforcement agencies, non governmental organisation जो कैसे मिलकर काम कर सकते हैं और चाइल्ड लेबर के केस में नेशनल, स्टेट और लोकल, लोकल लेवल पर इफेक्टिव इन्फोर्समेंट के थ्रू कैसे चाइल्ड्स को या बच्चों को बचा सकते हैं फोर्सफुली लेबर से या इस तरह की एक्टिविटी से, और कैसे इंटरवेंशन के थ्रू, प्रोग्राम के थ्रू सेव कर सकते हैं। पेंडेमिक का असर जो है डेफिनेटली न केवल इंडिया पर पूरी दुनिया पर इसका असर हुआ और इसका सबसे ज़्यादा नेगेटिव असर हुआ है चाइल्ड के कॉन्टेक्स्ट में, बच्चों के कॉन्टेक्स्ट में। एजुकेशन में एक कंसर्न है क्योंकि पेंडेमिक ने एजुकेशन को जो ऑनलाइन शिफ्ट किया उसके बाद, क्योंकि अभी भी पूरे दुनिया के अंदर डिजिटल डिविडेंस देखने को मिलता है और भारत के अंदर भी डिजिटल डिवाइड है। डिजिटल डिवाइड का मतलब क्या है कि हर एक व्यक्ति के पास, हर एक परिवार के पास अभी भी स्मार्टफोन, लैपटॉप इस तरह की चीज़ें अवेलेबल नहीं है। और दूसरा, स्मार्टफोन की अगर बात करें, मान लेते हैं कि एक मोबाइल आपको आपके घर पे है तो और बच्चे आपके दो हैं, एक लड़का और एक लड़की। आज भी हमारी सोसाइटी के अंदर प्रायोरिटी अगर देनी होती है तो वो लड़के को ज़्यादा दी जाती है, लड़की को नहीं दी जाती। इस कम, इस कंटेक्स्ट में न केवल चाइल्ड लेबर बढ़ता है बल्कि स्कूल एजुकेशन जो इनकम्प्लीट रहती है, खासकर गर्ल्स के मामले में। और बहुत सारी रिपोर्ट ये, ये शो करती है कि जो गर्ल्स के अगेंस्ट वायलेंस है, फिजिकल अब्यूज़ है, फोर्सफुली मैरिज है, इस तरह की घटनाएँ पेंडेमिक के दौरान इंक्रीज हुई है पूरी दुनिया के अंदर। इनके अलावा हाउस होल्ड सोशल कंजप्शन और एजुकेशन इन इंडिया ये बताता है कि 2017-18 के अंदर केवल 24% इंडियन हाउस होल्ड के पास इंटरनेट फैसिलिटी थी और केवल 15% रूरल एरिया के अंदर, 42% अर्बन एरिया, यानी रूरल एरिया के अंदर अभी भी एक तरीके से इंटरनेट फैसिलिटीज़ नहीं है, स्मार्टफोन नहीं है, या एक तरीके से डिजिटल गैप आपको देखने को मिलेगा कि एक तरफ बच्चे के पास सब सोर्सेज है, दूसरी तरफ एक बच्चे के पास सोर्सेज का कमी है और इसके थ्रू जो गैप बढ़ेगा डेफिनेटली ये चैलेंज है। इसी चीज़ को लेकर ये बात की जा रही है कि कोलैबोरेशन होना चाहिए, पार्टनरशिप होना चाहिए, जिसमें government, employer, trade union, community based organisation, child labour families involve हो और उनके बेसिस पर डिसीजन लिया जाए और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को हासिल करने को लेकर जो एक टारगेट रखा है उसको हम लोग हासिल कर पाएँ। और 2021 में take action against child labour as a part of United Nation declaration of 2021 international year of the elimination of child labour, उनको अचीव करने को लेकर सरकार को, एम्प्लॉयर्स को, यूनियंस को, सिविल सोसाइटी को, ऑर्गेनाइजेशन को और हम इंडिविजुअल लेवल पर कैसे काम कर सकते हैं, इसको लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया गया। एक एडिटोरियल जो है वो आप लोगों को पढ़ना है पेज नंबर सेवन पर, और थोड़ा सा एफर्ट आपको भी करना पड़ेगा। देखिए एफ डी आई इनफ्लोज है बेसिकली क्या, इसके बारे में बात की गई है। एफ डी आई के बारे में हमने डिस्कशन भी किया था कि भारत में एफ डी आई जो है वो इंक्रीज हुआ है और सिंगापुर जो है बिगेस्ट इन्वेस्टर की तरह देखने को मिलेगा। तो ये एडिटोरियल आप, आप सेल्फ स्टडी करिए इसकी, और थोड़ा बहुत एफर्ट आपको भी करना पड़ेगा क्योंकि सारे एडिटोरियल को पढ़ा पाना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल।
इसके बाद पेज नंबर एट पे हम जाएंगे। पेज नंबर एट पे कई सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। फॉर एग्जांपल ब्रिक्स जो है एक ग्रुप है, वो उसकी एक मीटिंग होती है, मिनिस्ट्रियल मीटिंग, और ब्रिक्स को इस टाइम यानी 2021 के अंदर हेड करेगा इंडिया। ब्रिक्स की फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग होती है और इसमें ब्रिक्स कंट्री ने ये एक तरीके से आश्वासन दिया भारत को कि कोविड नाइन्टीन में भारत को मदद करेगा। चाइना ने भी बोला, ब्रिक्स जो है पांच कंट्री का एक ग्रुप है, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, और इसमें जो ग्रेव कंसर्न है ग्लोबल कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का, उसको लेकर एनालिसिस किया गया। जॉइंट स्टेटमेंट पर अगर सीधा हम जाएं कि इन्होंने क्या-क्या थीम चीज़ों या क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ों पर डिस्कशन किया है, तो उस चीज़ को लेकर हम बात करेंगे। पहली इंपॉर्टेंट 2006 के अंदर स्टार्ट हुई मिनिस्ट्रियल लेवल पर मीटिंग, उसके बाद फिर 2009 के आसपास जो है वो हेड ऑफ द स्टेट के थ्रू या शिखर सम्मेलन जिसको बोलते हैं वो शुरू किए गए। 2021 में 15 साल जो है ब्रिक्स के कंप्लीट हो जाएंगे और इस टाइम चेयर करेगा इंडिया। इसके अलावा इस पर्टिकुलर मीटिंग के अंदर कई सारी चीज़ों पर डिस्कशन किया गया, जैसे equitable access to vaccine, medicine and technology as well as equipment to deal with the pandemic, यानी पेंडेमिक को डील करने के लिए वैक्सीन की, मेडिसिन की, टेक्नोलॉजी की इक्विटेबल एक्सेस हो, इसको लेकर एक जॉइंट स्टेटमेंट दी गई। इनमें इनके अलावा डब्ल्यू टी ओ के अंदर, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भारत के आइडिया को सपोर्ट करना, भारत और साउथ अफ्रीका की जॉइंट आइडिया है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेकर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में छूट दी जाए, फ्लेक्सिबिलिटी हो ट्रिप्स के अंदर और दोहा डिक्लेरेशन के अंदर। देखिए दोहा डिक्लेरेशन ट्रिप्स के मामले में न्यूज़ में है, तो यहाँ पर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कई बार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इसको आप नोट करेंगे। दोहा डिक्लेरेशन जो है ट्रिप्स एग्रीमेंट के अंदर काउंट किया जाएगा। इनके अलावा जो वर्ड यूज़ किया गया फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब क्या है कि एक नॉर्मेटिव स्टेप होना चाहिए वैक्सीन इक्विटी को लेकर और पूरी दुनिया में अवेलेबल करवाने को लेकर। इनमें एक तरीके पेंडेमिक को तो डिस्कशन किया ही किया गया। दूसरा, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म करने को लेकर, जनरल असेंबली को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने को लेकर भी बात की गई और एक डिटर्मिनेशन दिखाया गया ग्लोबल टेररिज्म के अगेंस्ट, और जो कमिटमेंट है कि ब्रिक्स जो है अपनी काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी जो उसको फॉलो करेगा। इस पेज में सेकंड इन्फॉर्मेशन आप देखेंगे, अभी मेहुल चौकसी का एक केस हमने देखने को मिला। मेहुल चौकसी को एक रेड कॉर्नर नोटिस भेजा गया था इंटरनेशनल उसके द्वारा, और ये भारत के फेवर में ही है। तो एक कोर्ट में एक तरीके से केस की हियरिंग होगी मेहुल चौकसी के अगेंस्ट। डोमिनिका एक कंट्री है और उसमें इनको और एक तरीके से डिटेन किया जाएगा, भारत में भेजा जाएगा। आप लोगों के लिए एक सेकंड क्वेश्चन है कि जो ये डोमिनिका कंट्री है ये किस एक तरीके से कॉन्टिनेंट के अंदर आएगी, वो आपको नीचे कमेंट करना है। कैरेबियन आइलैंड कंट्री है, लेकिन किस कॉन्टिनेंट में आप इसको काउंट करेंगे वो आपको नीचे कमेंट करना है, राइट। तो ये केस हमने पहले भी डिस्कशन किया है, ज़्यादा कुछ पढ़ने के लिए है नहीं। और एक और कंट्री इसमें न्यूज़ में आती है एंटीगुआ और बारबुडा करके, डोमिनिका, डोमिनिकन रिपब्लिक, इस तरह की कंट्री न्यूज़ में रहती है। लेकिन तीन दो कंट्री यहाँ पर, एक तो एंटीगुआ और बारबुडा और दूसरा जो है एक आती है, दूसरी आती है डोमिनिका, ठीक है। ये जो मेहुल चौकसी है ये भारत एक तरीके से bank फ्रॉडर है, इन्होंने bank का पैसा जो है वो उनको पे नहीं किया और उसको बाद वो भाग गए थे और दूसरे कंट्री की सिटीजनशिप ले, ले, ले ली गई थी। इसके बाद इस पेज पे जो थर्ड इन्फॉर्मेशन है वो थर्ड इन्फॉर्मेशन किसके बारे में है? सेंट्रल गवर्नमेंट और वेस्ट बंगाल के बीच में जो अभी इश्यूज़ है चीफ सेक्रेटरी को लेकर वो शांत नहीं हुआ है। और अभी जो वेस्ट बंगाल के जो चीफ सेक्रेटरी थे उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया क्योंकि इकतीस मई को उनको रिपोर्ट करना था, उन्होंने रिपोर्ट नहीं की, रेजिग्नेशन दिया। इसके अलावा सीएम के एडवाइज़र वो अपॉइंट कर दिए गए, लेकिन उनके अगेंस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नोटिस भेजा है फिर से डीएम एक्ट के अंदर। डीएम का मतलब क्या है? Disaster management act of 2005। Central government ने क्योंकि इस एक्ट के अंदर ये प्रोविज़न है या पनिशमेंट दी जा सकती है कि अगर कोई ऑफिसर सेंट्रल गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो नहीं करता है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के सेक्शन फाइव वन के अकॉर्डिंग उसको दो साल की सज़ा हो सकती है और फाइन या दोनों चीज़ें जो है एक साथ इम्पोज की जा सकती है। ये पूरी की पूरी घटना बेसिकली होती क्या है, ये इसलिए ये न्यूज़ में क्योंकि अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने साइक्लोन अफेक्टेड एरियाज़ के अंदर वेस्ट बंगाल में एक रिव्यू मीटिंग ली थी, उसमें बहुत सारे ऑफिसर ने एक तरीके से उसको अटेंड ही नहीं किया था, राइट। अगर इस तरह की चीज़ें होती है तो ये माना जाता है कि ये वॉयलेन वॉयलेशन किया गया है सेक्शन 51 बी का डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के बीच में आ, का, और उसी के बेसिस पर इनके अगेंस्ट जो है वो पनिशमेंट या पनिशमेंट रिलेटेड स्टेप जो है लगाए जाते हैं, स्टेप उठाए जाते हैं। यहाँ पर वेस्ट बंगाल और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में जो इश्यूज़ है, जो टसल हम देखते हैं, ये पहले से भी थी, अभी भी है और अलग-अलग इश्यूज़ को लेकर, और इसमें बहुत ज़्यादा डिबेट भी होता है, पॉलिटिक्स भी होती है, अलग-अलग चीज़ें आपको नज़र आएगी। लेकिन ये पर्टिकुलर जो एक्ट है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, ये काम करेगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर। और डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ये केवल बंगाल के चीफ सेक्रेटरी के बारे में बात नहीं है। पेंडेमिक 2020 जब से शुरू हुआ है तब से सवाल ये कंटिन्यू न्यूज़ में है। पिछले साल 2020 में जो एग्ज़ाम हुआ था उस टाइम कोविड नाइन्टीन को लेकर या पेंडेमिक को लेकर प्री में बहुत ज़्यादा सवाल नहीं हुए थे, केवल वैक्सीन के बारे में आया था निमोनिया को लेकर। लेकिन 2021 में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, उन सब के लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे अगर हम देखें तो पेज नंबर नाइन पे एक इन्फॉर्मेशन है, एक पैनल की इन्फॉर्मेशन है कि लक्षद्वीप को लेकर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर को जो डिसीजन लिए जाने हैं उसमें वाइडर कंसल्टेशन होना चाहिए, यानी अलग-अलग ग्रुप से आप कंसल्टेशन करिए, उसके बाद ही इसमें डिसीजन लीजिए। और इसमें एक और इम्पोर्टेंट उन्होंने बात बोली कि सारी पावर जो एडमिनिस्ट्रेटर को मत दीजिए, और इसमें जो लोकल लोग हैं वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव है और यूटी के या अलग-अलग एमपीज़ हैं उनके, उनकी सजेशन के थ्रू बेसिस पर ही काम करिए। पार्लियामेंट्री पैनल है जिसको जो है चेयर कर रहे हैं, हेड कर रहे हैं, पार्लियामेंट्री पैनल होम अफेयर में हेड कर रहे हैं कांग्रेस लीडर आनंद शर्मा। उन्होंने होम मिनिस्टर को ये कहा कि जो भी डिसीजन हो लक्षद्वीप के डेवलपमेंट को लेकर उसमें कंसल्टेशन होना चाहिए, प्रॉपर बातचीत हो, उसी के बेसिस पर डिस्कशन हो और इसमें थोरो डिस्कशन होना चाहिए। डेवलपमेंट ज़रूरी है, किसी भी आइलैंड में आप डेवलपमेंट करिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई भी डिसीजन लेने से पहले अगर कोई इकोलो-, इकोलॉजिकल सेंसिटिव जोन है वहाँ पर थोरो कंसल्टेशन होना चाहिए, थोरो प्रोसेस होना चाहिए, उसी के बेसिस पर डिसीजन लिया जाए। और लक्षद्वीप के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं प्रफुल्ल पटेल, वो कंटिन्यू न्यूज़ में हैं कई सारे रूल्स और रेगुलेशन की वजह से, और क्योंकि ये लक्षद्वीप वाला जो रीजन है बिल्कुल इको सेंसिटिव जोन है, इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें हमने पहले भी पढ़ी है, फिर पढ़ेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर भी बताया जा रहा है कि अगर यहाँ पर प्लानिंग करनी है, स्ट्रक्चर्ड प्लानिंग करनी है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है यूटी के कॉन्टेक्स्ट में, तो इसको लेकर एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के साथ पार्लियामेंट में डिस्कशन हो, पार्लियामेंट में भी डिस्कशन हो, लोकल लेवल पर, मिनिस्ट्री के लेवल पर भी, और इस पैनल के अंदर भी डिस्कशन किया जाए। दूसरा यहाँ पर बताया गया कि जो draft Lakshadweep development authority regulation 2021 है, ये कहीं ना कहीं वायलेशन करता है कि किसी जो आइलैंड के लोकल लोग हैं उनको राइट ऑफ प्रॉपर्टी का वायलेशन करना या, अ, उनको बिना किसी कंसेंट के या बिना किसी जस्टिफिकेशन के उनको एक तरीके से बाहर निकाल देना, या, अ, ये कहीं ना कहीं वायलेशन भी है राइट टू लाइवलीहुड का, एक फंडामेंटल जो राइट है उसको लेकर भी, या रीलोकेट करना, उनको हटा देना वहाँ से, इस तरह की चीज़ें। और लार्ज स्केल पर, अ, प्रॉपर्टी का एक्विजिशन करना बिल्कुल डिसरिगार्ड होगा इन, अ, उनके इंटरेस्ट का या लोगों की जो डिमांड है, या आप देखेंगे उनके लाइवलीहुड को एडवर्सली इफेक्ट करेगा, इस खासकर फिशिंग कम्युनिटी को लेकर। तो ये एक जो कंसर्न है इस पैनल के, इसको कंसिडर किया जाए, ये सजेशन दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर को। पेज नंबर 10 पे अगर हम बात करें तो पेज नंबर 10 पे एक ही डेटा दिया गया है, नेशनल चाइल्ड प्रोटेक्शन, इसका फुल फॉर्म क्या है, नेशनल, एक second, national commission for protection of child right, N C P R, N C P C R, sorry, फिर फुल फॉर्म जो है national commission for protection child right. इन्होंने डेटा दिया है, डेटा किस किसके बारे में कि पेंडेमिक के दौरान लगभग 9346 बच्चे जो हैं वो या तो उनके पेरेंट्स लॉस्ट हो गए हैं या वो अबेंडन कर दिए गए या छोड़ दिए गए बच्चे, इस तरह के ऑर्फन हुए किसी न किसी वजह से। ये यहाँ पर डेटा दिया गया। आप लोगों के लिए थर्ड क्वेश्चन है कि national commission for protection of child right ये किस मिनिस्ट्री के अंदर काम करेगा, वो आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद पेज नंबर 11 पर, पेज नंबर 11 पर एक ही इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है और ये इन्फॉर्मेशन है एक इंटरव्यू लिया गया लिथुआनियन एम्बेसडर का। लिथुआनिया एक कंट्री अभी न्यूज़ में आई थी क्योंकि इन्होंने 17+1 एक ग्रुप है उसको छोड़ दिया था। 17+1 बेसिकली क्या है कि चाइना और, अ, 17 यूरोप की, जिसमें सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री शामिल थी, इस ग्रुप में से लिथुआनिया ने अपने आप को एग्जिट कर लिया, अपने आप को बाहर निकाल लिया। अब क्यों एग्जिट कर लिया, क्यों बाहर निकाल लिया, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो लिथुआनिया ये बोल रहा है कि जो चाइना की पॉलिसी है कि आप यूरोप की आधी कंट्रीज़ को इंक्लूड कर लीजिए, डिविजिव पॉलिसीज़ है। डिविजिव का मतलब यूरोप को बांटना चाहते हैं। यूरोप जो है वो एक तरीके से यूनिटी के बेसिस पर बना था। यूरोपियन यूनियन से आप कंसल्ट करिए, इसमें सारी कंट्रीज़ होनी चाहिए, इसमें ऐसा नहीं कि आप कुछ कंट्रीज़ को इंक्लूड करते हैं। दूसरा, इनके अगेंस्ट एलिगेशन भी लगता है चाइना के अगेंस्ट कि आप जो जासूसी इस तरह की चीज़ें करते हो, नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट है। और अगर हम बात करें तो कई सारे कंसर्न हैं लिथुआनिया और जो है चाइना के बीच में, क्योंकि इन्होंने एक तो ताइवान के साथ रिलेशन को लेकर हो या उइगर कम्युनिटी के को सेव करने को लेकर या जो वहाँ पर चीज़ें हो रही है उनके अगेंस्ट एक प्रपोजल को लेकर रेजोल्यूशन पार्लियामेंट में लेकर आए हो, लिथुआनिया की ताइवान के साथ रिलेशन हो। इन सब के अलावा चाइना ने लिथुआनिया और यूरोपियन यूनियन के पॉलिटिशियन पर जो सैंक्शन लगाए उन सब के बीच में कहीं ना कहीं एक कंसर्न है। इसके लिए जो इन्होंने बोला कि आ, हम आप, हम आपके ऊपर या लिथुआनिया के ऊपर जो सैंक्शन लगाएंगे, राइट, इन्हीं को लेकर ये कंट्री कंटिन्यू न्यूज़ में है। और अगर हम बात करें तो इन्होंने बोला कि इसके कॉन्टेक्स्ट में कि आप जो है ताइवान से रिलेशन एस्टेब्लिशमेंट करना चाहते हैं, तो ये बोला गया कि ताइपे ताइपे जो है वहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ ने अपने रिलेशन या एक तरीके से ऑफिस सेट किए गए हैं और लगभग 60 कंट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर मिशन, ट्रेड मिशन जो है वहाँ पर देखने को मिलेंगे। और रही बात जिनजियांग प्रोविंसेस के अंदर यूनाइटेड नेशन की inquiry into treatment of Uyghur करके एक रेजोल्यूशन जो पास किया है उसको वो मानते हैं, उनका कंसिडर करते हैं। और चाइना जो है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है? क्योंकि एफडीआई के मामले में चाइना लिथुआनिया में आता है 40 नंबर पे। अगर हम भारत के बारे में बात करें तो भारत और चाइना जो यूरोपियन यूनियन उनके डेफिनेटली रिलेशन स्ट्रॉन्ग हुए और भारत ने अभी यूरोपियन यूनियन ने एक प्रोजेक्ट जो है या एक यूरोपियन यूनियन जो कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट ऑन इन्वेस्टमेंट था चाइना का, उसके बाद जो है वो कहीं ना कहीं अब क्या भारत के साथ कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो या इस तरह के एग्रीमेंट भारत के साथ किए जाएंगे। और जो एक चाइना और यूरोपियन यूनियन के बीच में जो टसल देखने को मिलता है, एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या भारत और यूरोपियन यूनियन के रिलेशन डेफिनेटली इम्पैक्ट करेंगे। तो इसको लेकर बताया गया कि भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच में अभी मीटिंग भी हुई थी जिसमें डिस्कशन किया गया था बायलैटरल कोऑपरेशन को लेकर और एक होलिस्टिक डिस्कशन जिसको बोलते हैं ट्रेड एग्रीमेंट्स को लेकर, और आने वाले टाइम में इंडिया यूरोपियन यूनियन में कैसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, यूरोप के साथ कैसे अपने आप को टाई अप कर सकता है, उनको लेकर भी डिस्कशन किया गया। इसके बाद लास्ट जो पेज है पेज नंबर 12, पेज नंबर 12 पे डेटा दिया गया। फॉर एग्जांपल मूडीज जो एक रेटिंग एजेंसी, उन्होंने जीडीपी के फोरकास्ट को कट किया। देखिए अलग-अलग रेटिंग एजेंसीज होगी, मूडीज होगी, स्टैंडर्ड एंड पुअर हो गया, अलग-अलग आपको इसमें जीडीपी के फोरकास्ट किए जाएंगे कि भारत की जीडीपी इतनी बढ़ेगी, इतनी बढ़ेगी। तो डेली बेसिस पर ये डेटा को याद करना ज़रूरी नहीं है। फाइनली जो है इकोनॉमिक सर्वे के थ्रू कितना एक हमारा जीडीपी रही, कितने नहीं रही, जैसे एनएसएस का भी डेटा रिलीज़ किया गया, इस डेटा को यूज़ करिए, फाइनली यही डेटा आपका ऑथेंटिक डेटा है। इस तरह की रेटिंग एजेंसीज का डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट पर असर पड़ता है, क्योंकि मूडीज़ है, स्टैंडर्ड एंड पुअर है, या दूसरी जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज है, जिसको लेकर इकोनॉमिक सर्वे ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर क्रिटिसिज्म भी किया गया था कि इनका तरीका बिल्कुल सही नहीं है या भारत के कॉन्टेक्स्ट में प्रैक्टिकल नहीं है। तो उन्होंने बताया कि भारत की जीडीपी जो है 9.3% के साथ आगे बढ़ सकती है। हालांकि इन्होंने ये भी कहा कि जून के बाद भी सिचुएशन का एनालिसिस किया जाएगा कि कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट कितना है, कि कोविड नाइन्टीन केसेस कम हो रहे हैं, वैक्सीनेशन को रोल आउट और ज़्यादा किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, उन सब के बेसिस पर ही ये बताया जा सकता है कि क्या एबिलिटीज़ है इकोनॉमी के अंदर, कितने या इकोनॉमी की हेल्थ, सॉरी हेल्थ और इकोनॉमिक आउटकम पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, ये कम्प्लीटली इसके ऊपर ही डिपेंड करेगा। यानी अभी भी अनसर्टेनिटी आपको इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिलेगी। इनके अलावा यहाँ पर बात की जा रही है, एसबीआई पैनल ने कहा कि भारत की जीडीपी जो है 7.9% के आसपास रह सकती है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, देखो अलग-अलग सर्वे में अलग-अलग जो रेटिंग एजेंसीज है, अलग-अलग सर्वे होंगे, इंडिकेशन होंगे, प्रोजेक्शन होंगे इकोनॉमी को लेकर, वो अलग-अलग प्रोजेक्ट करेंगे भारत की इकोनॉमी इतनी बढ़ेगी, भारत की इकोनॉमी इतनी बढ़ेगी। तो ये आपको ध्यान रखना है पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में। और यहाँ पर मेंशन किया गया एक वर्ड कि भारत की इकोनॉमी जो है, भारत की रिकवरी डब्ल्यू शेप है वी शेप के मुकाबले में। डब्ल्यू शेप का मतलब क्या होता है कि जैसे पहले कमी होगी, फिर बढ़ी, फिर कमी, फिर बढ़ी, यानी ये कोविड नाइन्टीन रिलेटेड का एक जो रिलेशन है उसको कॉन्टेक्स्ट में बात की जाए। वी शेप क्या है, पहले कमी हुई फिर बढ़ गई, राइट, फिर उसके बाद कमी नहीं है। लेकिन यहाँ पर क्या है, पहले कम हुई फिर बढ़ी, फिर कम हुई फिर बढ़ी, राइट। तो इस तरीके से आपको ये देखना है। और इसका आने वाले टाइम में फिस्कल डेफिसिट को लेकर बहुत सारी चीज़ें आपको न्यूज़ में देखने को मिलेगी, उन सब चीज़ों को भी आपको कंटिन्यू रिवाइज़ करना है, पढ़ना है और एक तरीके से आप इसमें एफर्ट करिए। आप लोग ज़रूर क्वेश्चंस को कमेंट करिए। एक और लास्ट क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ ऐड कर रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। और क्वेश्चन नंबर फोर्थ में अभी हमने लिथुआनिया के बारे में पढ़ा था, ये वाली कंट्री, ये जो बाल्टिक सी है, ये बाल्टिक सी के अंदर कौन-कौन सी कंट्रीज इंक्लूड करते हैं वो आप ज़रूर नीचे कमेंट करना। नहीं कमेंट करो तो कोई बात नहीं, इसको एक बार ज्योग्राफी में या मैप में अपने एटलस में ज़रूर देखना या गूगल करना और इनको पढ़ के आना, यानी ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन थे आप लोगों को नीचे कमेंट करने, और वीडियो जो है आपसे साढ़े छः के आसपास ही आपको मिलेगा ताकि और ज़्यादा अच्छे से डिस्कशन कर सके। थैंक यू ऑल, जय हिंद।